नम्सकार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है सिरे सबने बूलना ही छोड़ दिया सिर्फ उनकी बेटी श्रिया अभी भी उन्हें इस चीज़ पर टोकती है अच्छा सुनिये आज आपना बहार जाएंगे न तो मेरे लिए एक नई कड़ाई ले आईगा ये वाली जलके काली हो गई है और खुद के लिए भी थोड़े नए कपड़े ले लो पापा कब तक वही छे जोड़ी कपड़े और ये पुराने अटची लेकर घुमोगे पार्टी शादियों में पहनने के लिए भी आपके पास कुछ नहीं है पापा अरे पैसे क्यों फाल तुम्हें खर्च करने है ये कपड़े ठीक तो है और पार्टी शादियों में वो मुझे बुलाते है ना की कपड़ों को देखा श्रेया तुझे बोल बोल के ठक गई हूँ तेरे पापा को कोई नहीं समझा सकता श्रेया तुम्हें कुछ चाहिए तो बताओ ले आएंगे ठीक है मुझे फिलहाल किसी चीज के जरूरत नहीं है श्रेया की बहुत कोशिश करने के बावजुद भी शर्मा जी को वो समझा नहीं पाती पर वो हार मानने वालों में से नहीं है उसको समझ में नहीं आता कि क्या किया जा सकता है और वो इस बारे में अपने दोस्तों से बात करती है यार मुझे समझ में नहीं आ रहा कि क्या करूं कि पापा थोड़ा खर्श खुद पर भी तो कर ले औरे ये तो आजीब है एक आत्मी इतनी मेहनत करके पैसे कमाता है पर खर्च नहीं करता तुन्हें अंकल से जिद करके देखा क्या हाँ यार सब करके देख लिया मैं उनसे अगर गाड़ी भी मांग लू न तो मेहनत करके वो भी मुझे ला देंगे पर पर सो मैंने उनके लिए 80 रुपी के आईस क्रीम मंग आई थी तो उनके गले से वो भी नहीं उत्री अरो सुनना बेरे पास एक आइडिया है पर उसके लिए थोड़ी मांट और थोड़ी आक्टिंग करने पड़ेगी थो रेडी है क्या ये सब काने के लिए हाँ हाँ ठीक है तीरा आइडिया भी ट्राइ करके देखते हैं ना श्रेया और उसके दोस्त एक प्लान बनाते हैं प्लान के तयारी भी कर लिजाती है अब बस बारी है श्रेया की प्लान को पूरा उसे ही तो करना था अगली सुबर जब शर्मा जी बातरूम में नहा रहे होते हैं आफिस जाने से पहले शर्मा जी के बास का फोन आता है जो कि श्रेया उठाती है शर्मा जी के बातरूम से निकलते ही श्रेया उन्हें बताती है पापा आपके बास का फोन आया था वो आपको किसी मिटिंग के लिए राज होटल में बुला रहे हैं क्या राज होटल वो तो बहुत महेंगा है हाँ और उधर का एक ड्रेस कोड है आप कुछ भी पहन कर उस होटल में नहीं जा सकते पापा अच्छा हाँ चलिए मैं आपको लेकर चलती हूँ कपड़े लेने श्रिया शर्मा जी को शहर के एक जाने माने टेलर के पास ले जाती है जहां वो उन्हें समझाती है कि राज होटल में जाने के लिए उन्हें सूट, कोट, जूते, बैल्ट सब चाहिए वहाँ वो अपनी चपल पहन कर नहीं जा पाएंगे शर्मा जी थोड़े डरे डरे से कपड़े सलेक्ट करते हैं और फाइनली जब सलेक्ट हो जाता है तब शर्मा जी को उनकी बॉस का फिर से कॉल आ जाता है जी सर, मैं बस आज की मीटिंग के लिए कपड़े ही खरीदने आया था सर जी सर, वही मीटिंग जिसके बारे में आपने बोला था होटल राज में क्या? आपने कोई कॉल नहीं किया ऐसा? ठीक है सर, मैं यहाँ से जल्दी से निकल कर आफिस पहुँचता हूँ सर जी जी ठीक है सर श्रेया का जूच पकड़ा गया था और उसका प्लान फेल हो गया था शर्मा जी ने लगभख सारे नए कपड़े खरीदी लिये थे पर वो पैसे देने से खुद को रोक लेते हैं उनकी बॉस के फोन के बाद और वो श्रेया की तरफ पलटते हैं हाश इतने सारे पैसे बच गया आज तुम्हारे जूट की वज़े से इतना बड़ा खर्चा हो जाता मेरा वो तो अच्छा हुआ कि बॉस का फोन आ गया और मैं बच गया पर पापा आप कितने हैंसम लग रहे हो एकदम जेंटलमान श्रेया की बाद सुनकर शर्मा जी आईनी की तरफ पलटते हैं खुद को सूट कोट में देखकर वो भी हलका सा मुस्कुराते हैं और कैशर को जाकर पैसे दे देते हैं चीक है तुम कहती हो तो इस बार ले लेता हूँ पर सिर्फ तुम्हारे कहने पर और सिर्फ इस बार अगली बार आप खुदी की कहने पर खरीद लेना तुम मुझे इतनी मैनत नहीं करने पड़ेगी पापा झाल